अस्सलाम वालेकुम welcome to my channel foody Heena. आज मैं बनाऊंगी tandoori roti, वो भी बिना कोयले के, बिना चूल्हे के। तो चलिए देखते हैं ये कैसे बनता है और मेरी रेसिपी सीखने के लिए वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। तो सबसे पहले मैंने यहाँ लिया है मैदा और ये करीब 500 ग्राम है, यानी आधा किलो, और इस कटोरी से मैंने तीन कटोरी लिया है। तो इसे मैंने छान के अच्छे से रखा है। तो चलिए इसे गूंद लेते हैं। तो सबसे पहले मैं डालूँगी थ्री टीस्पून Baking powder और वन टीस्पून मैं डालूँगी सोडा, Baking soda है ये, और नमक हाफ़ टेबल स्पून। इसके बाद हम इसे अच्छे से मिला लेंगे। आप चाहें तो हाथ से भी मिला सकते हैं, मैंने यहाँ चम्मच से मिलाया है। तो चम्मच से हो या हाथ से, बिल्कुल, लेकिन अच्छे से मिलाना है। या आप इसको एक बार और चालें तो सारा इक्वल मिल जाएगा। तो यहाँ पे मैं सारा मिला लिया है। तो इसके बाद मैं डालूँगी बड़े चम्मच से एक चम्मच Refined oil है, ये करीब टू टेबल स्पून है। और यहाँ पे उसी चम्मच से मैंने डाला है दही, ये भी टू टेबल स्पून है। इसके बाद हम अच्छे से हाथों से इसे बहुत देर तक, करीब पाँच से दस मिनट तक इसको अच्छे से मिलाएंगे। ये देख सकते हैं आप, बिल्कुल इसमें गांठ ना रहे। तो इसे हम बहुत ही अच्छे से मिलाएंगे। इसके बाद हम थोड़ा-थोड़ा पानी देके इसे गूंदेंगे। ये देखिए, पानी मैंने दिया है एक बार, ज़्यादा ना डालें, गीला हो जाएगा। तो इसे थोड़ा-थोड़ा पानी दे करके गूंदेंगे हम। इसके बाद से हम इसे एक घंटे के लिए रेस्ट कर, करने के लिए छोड़ देंगे। तो ये देखिए हमारा आटा गूंदा गया है, ये टेक्सचर होना चाहिए ऐसा कुछ। इसके बाद हम इसे ढक करके रख देंगे करीब एक घंटा। एक घंटा के बाद हमें जितना बड़ा साइज़ रोटी का चाहिए उतना बड़ा एक डो बनाएंगे और बेलेंगे। ये देखिए मैंने एक डो बनाया है और इसे बेलना शुरू किया है। जब आधा इसको बेल ले उसके बाद मैं इस पर डालूँगी मंगरेला, जिसे कलौंजी भी कहते हैं। इसे बस थोड़ा सा डालना है, चुटकी भर। और इसके बाद मैं डालूँगी बारीक कटे हुए हरा धनिया, इसे भी बस थोड़ा ही डालना है। इसके बाद फिर से इसे हम बेलेंगे। ये देख सकते हैं आप, इसे रोटी की तरह बिल्कुल पतली नहीं बेलना है, इसे तो हल्की सी मोटी रखना है। ये tandoori roti है इसलिए। और बस इतना ही हो गया। अब इसे पलट के उल्टे साइड में पानी लगाऊंगी मैं। ये देख सकते हैं आप, चारों तरफ अच्छे से पानी लगाना है कि तवे पे बिल्कुल अच्छे से चिपक जाए। और हाई फ्लेम पे पहले से मैं तवा गर्म कर चुकी हूँ। तो ये देख सकते हैं पानी लग गया है। अब इसे मैं डाल दूँगी तवे पे। हाई फ्लेम पे इसे सेकना है। बस एक मिनट के बाद मैं इसे पलटूँगी। तो ये देख सकते हैं आप कितनी मोटी मैंने बेला है। और ये जब देखिए थोड़ी-थोड़ी फूलने लगे तो समझिए ये अच्छे से सिक रहा है। तो बस ये ध्यान रहे कि जले नहीं, इसलिए आप देखते रहें कि ये जब रोटी फूलने लगे तो आप तवे को पलट देना है चूल्हे पर। ये देख सकते हैं आप मेरी रोटी फूल रही है, तो आप इसे तवे को पलटिए।
ये देखिए, इस तरह से आपको सेकना है। जहाँ जहाँ आपको कच्चा लगे वहाँ वहाँ आप आग दिखा करके सेकते रहें। चारों तरफ से अच्छे से बस आस्ते आस्ते घुमाते रहें, ये खुद अच्छे से सिक जाता है। ये रोटी बहुत ही सॉफ्ट होती है और जब खाने का वक्त हो आप उसी टाइम सेकें तो ज़्यादा अच्छा होगा। ये देख सकते हैं आप कितनी अच्छी बनी है रोटी मेरी, कलर भी बहुत अच्छा आया है और ये बहुत आसानी से निकल जाता है तवे से। ये देख सकते हैं मेरी रोटी तैयार हो गई। आप ऊपर से Butter लगाएं या देसी घी लगाएं तो इसका टेस्ट और भी बढ़ जाएगा। मैंने यहाँ नॉन स्टिक के तवा नहीं लिया था, तो बस ये है कि तवा में हैंडल हो तो पलटने में आसानी होगी, तो आप ऐसा ही तवा लें तो बहुत ही आसानी से रोटी बन जाएगी। तो tandoori रोटी बिल्कुल रेडी हो चुकी है, बिना कोयले बिना चूल्हे की, गैस पे मैंने सेक के बनाया है। तो आप भी जाइए बनाइए और गोश्त के साथ सब्ज़ी के साथ जैसे आप खाना चाहें ये बहुत ही tasty लगती है। तो मेरी ये रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।